सबसे पहले गाइस आप मुझे ये बताइए, जैसे we have this Groww app या जीरोधा, जहाँ पे भी हम गाइस स्टॉक्स को मेजर कर रहे हैं, यहाँ पे आप अगर आप ध्यान से देखोगे ये जो डेटा है constantly within a milli seconds आप कह लीजिए या विद इन अ सेकेंड्स ये रिफ्रेश होते जा रहा है, ये अपडेट हो रहा है। तो ये कैसे हो रहा होगा? क्योंकि हम एपीआई का कॉल तो कर रहे हैं रिएक्ट में, लेकिन विद इन अ मिली सेकेंड वो अपने आप कैसे कॉल हो रहा है, ये आपने कभी सोचा है? एंड I know आपने अगर ये सोचा भी है तो आपने शायद इसको रिएक्ट में सिंपल जो रिएक्ट है उसके थ्रू भी किया होगा आपने। लेकिन क्या हो अगर मैं आपको ये बताऊँ कि इन टेन स्टैक क्वेरी या इन React Query चुटकी वाला काम है जहाँ पे आप इसको बहुत इजीली प्राप्त कर सकते हो, तो वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे कोई भी एपीआई की रिक्वेस्ट को आप विद इन टाइम इंटरवल बार बार कॉल कर सकते हो। सो या गाइस, इसी के साथ वंस अगेन आप सबका मैं स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। आज हम देखने जा रहे हैं polling in our React Query क्या होता है, सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं। एंड मैं ऑलरेडी आपको तो मैंने बता ही दिया कि ये polling का हमें कहाँ पे काम आने वाला है, ठीक है। So let's check it out and, uh, एक बार डेटा देख लेते हैं, ठीक है। सो देखो ध्यान से देखना, इन React Query polling जो है it refers to the technique, एक technique of fetching data from API at a regular intervals to keep the UI up to date with the latest information. ये एक टेक्निक है, एक फेचिंग का टेक्निक है जहां पे हम डेटा को ना एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में, अ, फेच कर रहे हैं ताकि हम अपना जो इन्फॉर्मेशन है उसको ऑलवेज अप टू डेट रख सकें। And this is specially useful for this scenarios, ऐसे सिनेरियोज जहां पे डेटा कंटिन्यूसली चेंज होते रहेंगे and you want to display the real time updates without requiring the user to manually refresh या रिफ्रेश द पेज। याद है कल तक मैं आपको क्या बता रहा था कि मुझे अगर डेटा चाहिए तो मैं क्या करता था, ज-, आ, मैं होम पे जाता था, फिर वापस इस पेज पे आता था, फिर इस पे जाता था, फिर इस पेज पे। तो बेसिकली कुछ नया अपडेट आया कि नहीं उसके लिए मैं मैनुअली इस पे जाके क्लिक कर रहा था। बट वहीं अगर मैं ग्रो पे चल रहा हूँ या कोई भी आप एप्लीकेशन, मैं तो रिफ्रेश नहीं कर रहा हूँ, ये तो देखो ना ऑटोमेटिक, ये देखो ऑटोमेटिक ये बढ़ रहा है, घट रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है, ये जो भी है मार्केट वैसे तो डाउन चल रहा है 1.24% से, बट ये हो रहा है within a few second data मुझे मिलता जा रहा है। तो ये हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपका ये polling काम आता है। नाउ इसको प्राप्त करने का React Query में बहुत सिंपल है and we have this, uh, property called refetch interval. क्या करता है ये देखो, तो ये एक सिंपलेस्ट तरीका है टू एनेबल द polling, जहां पे we need to pass this particular option, uh, to the use query hook, and ये जो ऑप्शन है it will specifies the interval in millisecond at which React Query should automatically refetch the data. तो द मोमेंट आप ये वैल्यू देते हो then uh, in your like use query hook में as an option basically as a property, तब इसमें जो भी टाइम आप मेंशन करते हो इन मिली सेकेंड, तो उस पे, उसके बेस पे आपका ये जो, अ, डेटा है React Query जो ऑटोमेटिकली उस डेटा को रिफेच करता है, ठीक है।
मैं आपको बताता हूँ, देखो ध्यान से। So let's go over here and let's refetch, uh, interval, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड अब मैं कर देता हूँ लेट्स से 1 सेकेंड। मैं, मैंने बोल दिया भाई मुझे आफ्टर एवरी 1 सेकेंड डेटा वापस रिफेच करो, क्योंकि मुझे मालूम है मेरा डेटा एक एक सेकेंड में चेंज हो रहा है। इतना फेमस हो गया कोडिफायर डॉट कॉम, मेरी, आ, मेरी आईटी कंपनी इतनी फेमस कि लोग मुझे विद इन अ सेकेंड इतना कॉन्टैक्ट कर, आप कब React का online classes, MERN stack online classes लेके आओगे बोल के, या जावास्क्रिप्ट ऑनलाइन क्लासेस जो भी है ना। तो मैं यहाँ चलूँगा इंस्पेक्ट पे, है ना, मैं चलता हूँ ओवर here. एक काम करता हूँ ना, रिक्वेस्ट जब मैं कर रहा हूँ तो डेटा को अब मैं स्टेल नहीं कर सकता, क्योंकि डेटा अगर स्टेल नहीं है फॉर लाइक जितना भी सेकंड है तो रिफेच करने का फ़ायदा ही नहीं होगा, क्योंकि रिफेच होगा ही नहीं पहली बात, है ना। अब ऑलवेज मुझे डेटा को मेक श्योर ये करना है कि मेरा stale time by default 0 है, उसको 0 ही रहने दो, ठीक है, तभी आपको रिफेच करना है, वरना वो स्टेल टाइम रहेगा तो हम कभी रिक्वेस्ट कर ही नहीं पाएंगे सर्वर को। सो, मैं यहाँ पे चलूँगा एंड मुझे ये देखना है, ओके ये ब्लिंक कर रहा है, हाँ गाइस बाय the way, पता नहीं आपको, अ, पता चल रहा है कि नहीं, लेकिन ये ब्लिंक कर रहा है एंड आपको वो क्लियर हो जाएगा जब हम नेटवर्क टैब पे जाएंगे, ठीक है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको हटा रहा हूँ, ये देखो, ये देखो, इसको मैं हटा रहा हूँ, ध्यान से देखना, ये देखो एक रिक्वेस्ट आफ्टर 1 सेकेंड, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, मैं तो कुछ नहीं, मेरा दोनों हाथ इधर है, ये देखो मेरे दोनों हाथ इधर है, वो देखो रिक्वेस्ट होता जा रहा है। I know आपको पता नहीं चल रहा बट अब पता चलेगा आपको। देखो मेरे दोनों हाथ इधर है, ये देखो यहाँ पे देखना, इस जगह पे, इस जगह पे देख रहे हो, after every 1 second data refetch होता जा रहा है, होता जा रहा है। तो कुछ वही तो हो रहा है ना यहाँ पे भी, आफ्टर यहाँ तो 1 सेकेंड में like with in a milli second कर दिया उन्होंने, तो वो भी हम कर सकते हैं। वन, वन थाउजेंड मिली सेकेंड को आप 0 मिली सेकेंड कर दो या 1 मिली सेकेंड, पट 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 रिक्वेस्ट होता जाएगा वो, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आपका ये काम करता है। बट हाँ इसमें एक प्रॉब्लम मैं आपको बताता हूँ। Now guys यहाँ पे एक और चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा एंड that is कि ठीक है ये रिक्वेस्ट हिट हो रहा है, मैं हटा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, one request, 2 request, 3, 4, 5 and मैं बाहर चला गया, मैं कहीं और हूँ, मैं, आ, अपने कोडिफायर पे हूँ, मैं देख रहा हूँ कि कोई मुझे कॉन्टैक्ट करना चाहता है कि नहीं, यहाँ पे हूँ, मैं यहाँ पे हूँ। एंड मुझे अच्छे से याद है कि मैंने 5 या 6 रिक्वेस्ट जब था, बेसिकली 5 रिक्वेस्ट पे छोड़ा है, तो जब मैं वापस वहाँ पे जाऊँगा, अभी तक तो मैंने 5 सेकंड तो वेस्ट किया होगा, तो कम से कम 10 या 11 रिक्वेस्ट होना चाहिए। ये देखो नहीं, 6, 7, 8, 9, तो यहाँ पे हो ये रहा है कि the moment आप, अ, आउट ऑफ स्कोप चले जाते हो या आप किसी और टैब पे जाते हो, वो आपका बंद हो जाता है, मुझे वो नहीं चाहिए। So that's why we have this particular, uh, option also. And जहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला refetch interval in background option, it means कि even if, uh, you want to continue polling even when the component is not mounted, you can use the ये पर्टिकुलर ऑप्शन।
फंडा पता चल गया आपको। So, uh, refetch interval in background, and अब यहाँ पे आपको कोई मिली सेकेंड ये सब नहीं देना, आपको बोलना है हाँ भाई आपको Background में अगर आप कहीं और दूसरे टैब पे चले गए, क्या तब भी आपको ये जो after every one second fetch करना है, सर्वर को कॉल करना है, रिफेच करना है? यस जी जी सर मुझे करना है। सो ट्रू पे आपको ट्रू लिखना है, इधर by default it's false but आपको ट्रू लिख देना है। सो द मोमेंट ये आप करते हो, रिफ्रेश मैं कर रहा हूँ, एक तीन चार पाँच छः, ठीक है, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह एंड ओके, ये मैं थोड़ा जल्दी बोल दिया बट चौदह पंद्रह अब हो रहा है। कहने का मतलब ये है कि अब भले ही मैं कहीं और भी जाऊं तब भी आफ्टर एवरी वन सेकेंड वो रिक्वेस्ट जो है फेच रिफेच कर ही रहे, सर्वर को वो रिफेच कर ही रहे, एपीआई कॉल कर ही रहे, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड आई होप ये जो कॉन्सेप्ट है polling, ये आपको पता चल गया कि कैसे आप ये कर सकते हो। एंड अब आप देख ही सकते हो कि React Query में ये कितना सिंपल था ये सब करना, है ना। So yeah guys this is it. आज इस video के लिए इतना ही। प्रीवियस तीन video में GC time, stale time and then ये नाउ polling, ये सबको समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड आई होप आपको पता चल गया होगा कि इसका एग्जैक्ट फंडा क्या था, ठीक है। So yeah this is it guys, आज इस video के लिए इतना ही। होप video बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताना, video को लाइक जरूर कीजिएगा, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए क्या आपको अच्छा लगा क्या अच्छा नहीं लगा, है ना। डाउट तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। Source Code बिल्कुल फ्री है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। React प्लेलिस्ट को चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। If you want, uh, course online classes then let me know in the comment section, या आप बेसिकली कॉन्टैक्ट फॉर्म फिल कर सकते हो। एंड साथ ही साथ our next target is seven lakh subscriber. So अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट video में। Till then guys, thank you so much, take care.